इतना गंभीर आरोप करने के बावजूद, अरेस्ट होने के बावजूद भी Aftaab की होशियारी ठिकाने नहीं आ रही है। Aftaab जिसने पांच महीने तक अपनी गर्लफ्रेंड की हत्या का राज छिपाए रखा, उसके पैंतीस टुकड़े करके जंगलों में फेंक दिए, वो अब पुलिस को भी भटका रहा है। Aftaab की पुलिस ने कस्टडी पांच दिन की ली है और इन पांच दिनों में दिल्ली पुलिस को कुछ ऐसे ठोस सबूत Aftaab के खिलाफ इकट्ठे करने होंगे जिससे ये प्रूफ हो कि Aftaab ने ही हत्या की है। और सिर्फ कहने से ये बात साबित नहीं हो सकती, पुलिस को एविडेंसेस भी देने पड़ेंगे। लेकिन ये एविडेंसेस मिल नहीं रहे हैं, इतना आसान नहीं है एविडेंसेस इकट्ठा करना, क्योंकि Aftaab जांच में सहयोग नहीं कर रहा है। वो अब पुलिस को भटकाने की कोशिश कर रहा है। पुलिस की जो latest रिपोर्ट सामने आई है उसमें कहा जा रहा है कि उसने अपनी गर्लफ्रेंड श्रद्धा का मोबाइल अपने पास रखा था और श्रद्धा के मोबाइल से उसने फिफ्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र भी किए थे, लेकिन श्रद्धा का वो मोबाइल अब Aftaab के पास नहीं है। पुलिस ने जब Aftaab से पूछा तो उसने कहा महाराष्ट्र में है। एक बार फिर उससे स्टेटमेंट लिया गया, तब उसने बताया कि दिल्ली में है। यानी कि हर बात को लेकर वो दो तीन जवाब दे रहा है, पुलिस को गुमराह करने की कोशिश कर रहा है। इसके अलावा Aftaab ने श्रद्धा की बॉडी को काटने के लिए जिस आरी का इस्तेमाल किया वो अभी तक पुलिस के हाथ नहीं लगी है। वो हथियार कहाँ है, किस जगह पर है, इसकी जानकारी पुलिस को नहीं मिली है। पुलिस ने Aftaab के बताए हुए इशारों पर जिन जगहों पर उसने श्रद्धा की बॉडी के पार्ट्स फेंकने की बात की, वहां पर जाकर कुछ हड्डियां तो इकट्ठा की है, लेकिन अब वो श्रद्धा की ही है या कुछ और है, ये डीएनए टेस्ट के बाद ही प्रूफ होगा और डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट आने में टाइम लगता है। पुलिस के पास प्रूफ के रूप में बस है Aftaab का वो स्टेटमेंट और इसके अलावा बॉडी का एक पार्ट मिला है जिससे कह सकते हैं कि ये एक लड़की का बॉडी पार्ट है। तो पुलिस के पास अभी एविडेंसेस कम है, ऐसे में Aftaab का गुमराह करना, इसलिए पुलिस ने अहम कदम उठाया है ताकि इन पांच दिनों में वो ज़्यादा से ज़्यादा एविडेंसेस निचोड़ पाए। पुलिस ने अब Aftaab के नार्को टेस्ट की अर्जी दी थी कोर्ट में और उस अर्जी को कोर्ट ने एक्सेप्ट कर लिया है। Aftaab का जल्द ही नार्को टेस्ट होगा और उससे राज खुलेंगे कि आखिर श्रद्धा की डेथ के पीछे की क्या सच्चाई है और कहां-कहां Aftaab ने एविडेंसेस को इधर-उधर किया है।